नमस्कार, मैं हूं वंदना। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं psychiatrist Jaspal kaur जी। जसपाल जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
मैम, आजकल देखा गया है कि जो बच्चे हैं वो पढ़ाई में अरुचि दिखा रहे हैं, इसकी क्या वजह हो सकती है?
हम्म हम्म। नॉन इंटरेस्ट का जो अरुचि का कारण है, मैं यही कहना चाहूँगी बच्चों के लेवल पर कि प्रेशर काफ़ी बढ़ चुका है, कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा है, तो टीचर्स जिस लेवल की study या तो बच्चों को करवाई जा रही है उनके लेवल पर तो है, पर उन्हें डील कैसे करना है, हैंडल कैसे करना है प्रेशर को, वो चीज़ गाइडेंस नहीं मिल पा रही है, जिस वजह से जो है कहीं ना कहीं इन इंटरेस्ट जो है बच्चों का डेवलप हो रहा है study के दौरान।
जी। मैम, इन बच्चों के ऊपर माँ-बाप का कितना प्रेशर होता है?
नो डाउट पेरेंट्स का बहुत ही ज़्यादा प्रेशर रहता है बच्चों पे, डिपेंड करता है किस लेवल पे हम इसे ग्रेड लेंगे।
जी।
जैसे प्री प्राइमरी लेवल से अगर हम लेके चलते हैं और प्लस टू लेवल तक अगर बच्चों तक लेके जाएं तो पेरेंट्स की अपनी अलग एक्सपेक्टेशंस रहती हैं। सब नो डाउट सारे पेरेंट्स चाहते हैं कि मेरा बच्चा बड़ा हो के डॉक्टर बने, इंजीनियर बने, एक स्पेसिफिक फील्ड जो है वो डिसाइडेड कर ली जाती हैं पहले से ही बच्चों के लिए। पर बिना बच्चे का इंटरेस्ट जाने, बिना एक फील्ड को डिसाइड कर देना कि इस और ही बढ़ना है या मेरा बच्चा डॉक्टर ही बनेगा और उस पर ये चीज़ें थोपी जाना कि बच्चे के रिगार्डिंग जो study है वो भी खुद ही डिसाइड करना है, तो ये सारी चीज़ें जो हैं डिपेंड करती हैं कि पेरेंट्स किस लेवल पे ले रहे हैं। तो पेरेंट्स के साथ साथ बच्चे को तो स्ट्रेस है ही है, पर पेरेंट्स भी स्ट्रेसफुल हैं। दोनों फील्ड जो है स्ट्रेसफुल होने के कारण जो है अचीवमेंट लेवल वो प्रोवाइड नहीं हो पाता उस टाइम पे।
जब एक बच्चा अपने माँ-बाप की जो आशाएं हैं वो पूरी नहीं कर पाता है तो क्या बच्चा डिप्रेशन में चला जाता है?
बिल्कुल, मैं इसके लिए बिल पूरी तरह से आपके साथ सहमत हूँ कि बच्चा पूरी तरह से डिप्रेशन में चला जाता है, क्योंकि अगर किसी भी फील्ड में बच्चा जिस फील्ड में अचीवमेंट करना चाह रहा है, कोई गोल अचीव करने के लिए टारगेट उसको दिया गया है और वो नहीं कर पा रहा है, और हर बार जो आशा जो है उसकी निराशा में बदलती है, तो नो डाउट डिप्रेशन का जो फेज़ है वो स्टार्ट होना शुरू हो जाता है। इनिशियल स्टेज पे आप कह सकते हैं कि पहले बच्चा जो है बातें जैसे शेयर करना बंद कर देता है पेरेंट्स से, अपने पीयर ग्रुप से भी पीछे हटना शुरू कर देता है, अकेला रहना पसंद करता है। तो ये सारी इनिशियल स्टेज है डिप्रेशन की, जो उसे नहीं पता है कि इस टाइम पे उसका क्या डिसीज़न होना चाहिए या उसको इस माहौल को डील कैसे करना है।
ऐसे में माँ-बाप को क्या करना चाहिए?
माँ बाप की तरफ से सबसे पहले तो ये एक स्टेप लिया जाना चाहिए कि पहले अपने बच्चे की एबिलिटी को पहचानें, बच्चा कहाँ पे स्टैंड करता है, उसकी एबिलिटी लेवल क्या है।
एबिलिटी जाने बिना उस पर एक्सपेक्टेशंस थोपे नहीं कि आपको ये हंड्रेड परसेंट यही अचीव करना है, आपको डॉक्टर ही बनना है या इंजीनियर की लाइन ही चुननी है, इसके अलावा आपके पास कोई ऑप्शंस नहीं है। एक दरवाजे सारे बंद नहीं कर देने चाहिए बच्चे के सामने, उसको खुल मतलब खुलापन, फ्रीडम दें जिसमें हर फील्ड के अंदर उस बच्चे को बढ़ने का मौका मिले। उसके बाद ही बच्चे को डिसाइड करने दें कि उसका इंटरेस्ट कहाँ पर है और वो किस लेवल पे जाके किस फील्ड में हर टारगेट को अचीव कर सकता है।
कई बार माँ बाप जो होते हैं वो एक टारगेट फिक्स कर देते हैं कि मेरे बच्चे को 90 परसेंट से अबोव लाने हैं तो वो इतने ही लेकर के आए।
हम्म।
इससे कम अगर बच्चा लेकर के आता है तो वो जो फैसिलिटी बच्चे को प्रोवाइड करवा रहे हैं, जैसे कि लैपटॉप है, मोबाइल है, वो उनसे वापस ले लेते हैं। तो क्या उन्हें ऐसा करना चाहिए?
हम्म। अ, बिल्कुल, ये गिव एंड टेक रिलेशन जो है ये बहुत अच्छे लेवल पे लिया जाए तो एक तरह से अच्छा भी है, पर बच्चों के लिए जो स्टैंडर्डाइज टेस्ट के रिकॉर्डिंग अगर मैं कहना चाहूँ कि पेरेंट्स ने एक सेट पैटर्न अगर डिसाइड कर दिया कि 90 परसेंट से कम नहीं आने है, एक सोशल स्टेटस बन गया है कि अगर मेरे नेबर का बच्चा 90 परसेंट लेके आ रहा है, वो प्लैटिनम कैटेगरी में या डायमंड कैटेगरी में, मेरा बच्चा क्यों कम है और मैं भी इसको जो है ये लैपटॉप प्रोवाइड कर रहा हूँ, सारी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कर रहा हूँ, इतनी मनी स्पेंड कर रहा हूँ, ट्यूशन भी इतनी ही जो पेरेंट्स की तरफ से जो है मनी स्पेंड की जा रही है, एक्स्ट्रा कोचिंग प्रोवाइड हो रही है, तो उसमें गिव एंड टेक डिपेंड करता है कि आप किस लेवल पे उस बच्चे को प्रोवाइड कर रहे हैं। उस बच्चे का इंटरेस्ट तो फर्स्ट पेरेंट्स का देखना चाहिए कि आप जो सेट गोल दे रहे हैं क्या वो बच्चा अचीव करने लायक है। अगर आपने 90 परसेंट का कटआउट उसको दिया है तो क्या उसकी एबिलिटी 90 परसेंट की है? अगर वो 100 परसेंट अपना 80 परसेंट अचीव करने में दे सकता है तो क्यों नहीं वो बच्चा 80 परसेंट ला के उस 80 परसेंट के ही फील्ड को एक्सप्लोर करे, रादर देन कि आप उसका लैपटॉप वापस ले लेंगे या मोबाइल वापस ले लेंगे। ये एक गिव एंड टेक या उसको एक आ, मतलब कि आपको कि थ्रेटन किया जाए बच्चे को कि ये चीज़ अगर आप नहीं करोगे तो मैं ये वापस ले लूँगी, तो इसके बाद आपका जो है ये ये चीज़ें नहीं मिलेंगी आपको। तो ये सारी चीज़ें जो हैं एक मेंटल ट्रॉमा के अंदर आप क्रिएट कर रहे हैं, रादर देन कि उसका बच्चे का इंटरेस्ट डेवलप करने की बजाय आप एक मेंटल ट्रॉमा क्रिएट कर रहे हैं कि ये चीज़ें मैं नहीं करूँगा तो ये चीज़ मुझे नहीं मिलेगी। तो बच्चा उससे एस्केपिंग बिहेवियर की तरफ डेवलप हो जाता है कि ठीक है अगर ये चीज़ नहीं मुझे मिल रही है तो दैट्स बेटर टू मैं 90 परसेंट अचीव करना ही छोड़ देता हूँ अगर मुझे ये नहीं चीज़ दी जाएगी।
कई बच्चे हाइपर एक्टिव होते हैं तो ऐसे में टीचर्स कई बार उनको इग्नोर करने लगते हैं।
हम्म।
ऐसे टाइम में माँ बाप को क्या करना चाहिए?
हाइपर एक्टिविटी जो है डिपेंड करती है कि किस फ़ेज़ में क्या मतलब उसको परफॉर्मेंस लेवल पे टीचर किस लेवल पे उसे गाइड कर रहे हैं या परफॉर्मेंस में ले रहे हैं हाइपर एक्टिविटी। सिर्फ स्कूल में बच्चा हाइपर एक्टिव है, घर पर हाइपर एक्टिव है, उसका क्या कारण है, उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या रहते हैं हाइपर एक्टिविटी के, ये सारा आप कह सकते हैं कि इसके क्लिनिकल टेस्टिंग के दौरान ही चेक किया जाता है। अगर तो बच्चा हाइपर एक्टिविटी में डायग्नोज्ड हो चुका है और वो एडीएचडी से ग्रस्त है तो नो डाउट उसका प्रॉपर ट्रीटमेंट है, जिस वजह जिसके प्रॉपर स्टेजेस के दौरान जो है करिकुलम डेवलप हो किया जाता है, जो टीचर्स के लिए अलग इसके लिए जो है गाइडलाइंस हैं और पेरेंट्स के लिए अलग गाइडलाइंस हैं। पर इग्नोर करना बहुत ही गलत है। अगर उस बच्चे को इंक्लूसिव क्लासरूम सेटिंग्स के दौरान इग्नोर किया जा रहा है तो मेरी राय से तो टीचर के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही गलत कदम अगर लिया जा रहा है, इग्नोरेंस नहीं होनी चाहिए। उसके सोल्यूशन और रेजोल्यूशन की तरफ बढ़ना चाहिए कि उस हाइपर एक्टिविटी को कम करके कॉन्सेप्ट क्लैरिटी की तरफ कैसे बढ़ा जाए।
कई बार बच्चे गाली गलौज करना शुरू कर देते हैं अपनी बात मनवाने के लिए, ऐसे में पेरेंट्स को क्या करना चाहिए?
गाली गलोच जो है आ, मैं आ, कहना चाहूँगी बच्चा अपने आप नहीं सीखता है, माहौल जो है वो ऑब्ज़र्व करता है। बच्चे का जो आप करो कि ब्रेन की जो डेवलपमेंट है, एक बच्चे की छः साल में फुली डेवलप ब्रेन में जो डेवलपमेंट रहती है, सिक्स इयर्स में बच्चा सब कुछ अंडरस्टैंड कर सकता है। माहौल की जो भी उसके एटमॉस्फेयर में उस जो फील कर रहा है एवरीथिंग वो अंडरस्टैंड भी कर सकता है, उसको इंटरप्रेटेड अपने वर्डिंग में समझा भी सकता है सामने वाले को। पर अगर वो बच्चा गाली गलोच कर रहा है, या तो वो पीयर प्रेशर जो है अपने स्कूल में सीख रहा है, या आसपास के बच्चे हैं या पड़ोस में है, कोई ना कोई उसके सामने ऐसा आप कह सकते हो रोल मॉडल जो है है उसके सामने जिस जिससे वो ऑब्जर्व कर रहा है और इसको सामने वाले के सामने मतलब पेरेंट्स के सामने जो है अपना बिहेवियर इस तरीके से शो कर रहा है। अब एक तो कारण है कि एक वो ऑब्जर्व कर रहा है किसी से, और ऑब्जर्व करने के बाद उसके सामने कौन से कॉन्सिक्वेंसेस या सिचुएशन है जिसमें वो उस सिचुएशन को अप्लाई करना चाह रहा है कि अपनी फ्रस्ट्रेशन जो है वो उस गाली गलोच के थ्रू निकालना चाह रहा है। पेरेंट्स को यहाँ पे चाहिए कि पहले तो कारण देखें कि ये बच्चे ने पहले ये किस तरीके से सीखा है, ये माहौल कहाँ से ये चीज़ें या ये वर्डिंग उसके अंदर आई हैं। ये कारण जानने के बाद दूसरे कारण की तरफ बढ़ें कि अगर ये सीखा गया है तो अगला कारण क्या है कि इसको अप्लाई किस सिचुएशन में किया जा रहा है। दोनों सिचुएशंस बिल्कुल ही डिफरेंट है, कॉन्सिक्वेंसेस बिल्कुल डिफरेंट रहेंगे, पर नो डाउट पेरेंट्स ही अपने बच्चे को इसमें सपोर्ट करके उस सिचुएशन से बाहर ला सकते हैं कि उसका स्ट्रेसफुल जो बिहेवियर है वो किस वजह से या किस डायरेक्शन में बढ़ रहा है, ये नो डाउट पेरेंट्स को ऑब्जर्व करना पड़ेगा। और अगर ऐसा रहता है कि बच्चा जो है हाइपर एक्टिविटी के दौरान या आपको कि बिहेवियर चेंजेस है, एडोलेसेंस एज में नो डाउट बच्चों में बहुत फिजिकल चेंजेस होते हैं, उस दौरान पे हम बच्चे से एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं कि वो चीज़ों को समझे। हम पेरेंट्स को एक्सेप्ट करना चाहिए कि उनमें जो चेंजेस आ रहे हैं वो खुद ही नहीं समझ पा रहे हैं कि मेरे में चेंजेस क्या आ रहे हैं। उन चीज़ों को पेरेंट्स को समझना होगा कि बच्चों में क्या चेंजेस हैं और बच्चों को बच्चों के लेवल पे समझाएँ कि जिस वजह से जो वो गाली गलौज जो की जा रही है वो क्यों सही नहीं है। रीज़न के साथ अगर समझाएँगे तो मुझे नहीं लगता कि कोई भी बच्चा ऐसा है दुनिया में जो नहीं समझेगा।
कई बार बच्चों में अनुशासन की कमी भी देखी जाती है। जैसा कि बच्चे स्कूल में होते हैं तो वो पीरियड्स में बहुत अच्छे तरीके से बैठे हैं, लेकिन घर में आते हैं तो उनको कोई एक मतलब कहने का ये है कि एक उनको वातावरण ऐसा नहीं मिल पाता है कि वो पूरे टाइम का सही तरह से उपयोग कर सकें।
हम्म
तो उसके लिए आप पेरेंट्स को क्या सजेस्ट करेंगी?
हम्म। उसके लिए पेरेंट्स को मैं यही गाइड करना चाहूँगी, एक स्ट्रक्चर शेड्यूल ज़रूर बच्चों के लिए अपनाएँ जिसमें प्रॉपर टाइम टेबल होना चाहिए। शेड्यूल का ये मतलब नहीं है कि आप एक हिटलर की तरह बच्चे के सामने पेश आएँ कि नहीं ये आठ बजे अगर खाना खाना है तो आठ बजे ही खाना खाना होगा, आठ बजे के पाँच मिनट पे नहीं खाना खा सकते। एक शेड्यूल, स्ट्रक्चर शेड्यूल का मतलब है कि एक टाइम फ्रेम जो है उस बच्चे को मेक हिम अंडरस्टैंड, बच्चे को समझाना है कि स्ट्रक्चर शेड्यूल किस लिए बनाया गया है, स्ट्रक्चर शेड्यूल फॉलो क्यों किया जा रहा है। हर चीज़ की रीजनिंग जो है बच्चे को समझानी चाहिए पहले, उसके benefits क्या हैं। अप्लाई अगर पहले पेरेंट्स खुद रोल मॉडल अपने आप को अगर बच्चे के सामने पेश करेंगे तो नो डाउट बच्चा भी ये चीज़ों को अंडरस्टैंड कर पाएगा।
अगर बच्चे की पढ़ाई में कोई कमी है तो माँ-बाप को क्या करना चाहिए? क्या एक psychiatrist के पास जाकर के कोई सलाह लेनी चाहिए?
कमी को पहले तो जानना ज़रूरी होगा कि किस तरह की कमी को वो अंडरस्टैंड कर रहे हैं पेरेंट्स। कमी एक अंडरस्टैंडिंग में है, कॉन्सेप्ट क्लैरिटी में है, या बच्चे में अंदरूनी आप कह सकते हो कि मेंटल एबिलिटी में कोई प्रॉब्लम है। तो ये चीज़ जाननी, पहले रीज़न जानना बहुत ज़रूरी है कि पेरेंट्स वो कमी को किस डायरेक्शन में ले रहे हैं। अगर तो मेंटल एबिलिटी के अकॉर्डिंग है कि बाकी बच्चे उसकी एज लेवल के अकॉर्डिंग बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं और वो सिर्फ उनका बच्चा परफॉर्म नहीं कर पा रहा है, और ये एक बार नहीं है, हर बार के हर साल में मतलब कि class one, class two, class two persistently जो है परफॉर्मेंस उसकी ग्रेडिंग जो है डाउन जा रही है। नो डाउट मैं पेरेंट्स को यही गाइड करना चाहूँगी इसके लिए psychiatric टेस्टिंग के लिए ज़रूर जाएँ ताकि उनको आगे गाइडेंस ज़रूर मिल पाए।
समाज को देखते हुए आप बच्चे के विकास में किसको दोषी मानेंगी?
समाज को देखते हुए बच्चे के विकास में मैं सभी को दोषी मानना चाहूँगी कि इसमें आप कहें कि सब सभी लोग जो समाज के मेंबर हैं, मैं और बाकी जो टीचर्स हैं, पेरेंट्स हैं, क्योंकि ये एक ट्रायंगल प्रोसेस कह सकते हो जिसमें सब लोग एक दूसरे से कड़ी की तरह जुड़े हुए हैं। जो मेंबर जो हैं समाज के, वही विकास के भी भागीदार हैं, पर वही लोग जो हैं जो दोषी भी बन जा बन सकते हैं, क्योंकि उन्हीं से ही एक्सपेक्टेशंस की जाती हैं कि समाज को आगे बढ़ाने के लिए, इन बच्चों को आगे लाने के लिए क्या किया जाना चाहिए। तो डिपेंड करता है कि सोसाइटी के जो मेंबर्स हैं हर चीज़ को पॉजिटिव वे में ले रहे हैं या नेगेटिव वे में ले रहे हैं। जो भी मेंबर्स हैं they all are responsible for this thing.
पढ़ाई का जो इतना प्रेशर होता है बच्चों पर, तो उसको लेकर के आप बच्चों को क्या राय देना चाहेंगी?
पढ़ाई के रिगार्डिंग जो प्रेशर है, नो डाउट बच्चों के लेवल पे हैंडल करना बहुत ही मुश्किल रहता है। मैं उस टाइम बच्चों को सिर्फ यही गाइड करना चाहूँगी कि सिलेबस जो है कॉन्सेंट्रेट के साथ कॉन्सेंट्रेट जो किया जा रहा है, सिलेबस नो डाउट स्कूल की तरफ से सेट पैटर्न दिया गया बोर्ड एग्जाम्स के ड्यूरिंग, और कुछ बच्चे जो हैं वो प्रेशर को हैंडल नहीं कर पाते हैं तो सुसाइड तक कर लेते हैं। तो उसका रीज़न ये रहता है कि स्ट्रेस इतना ज़्यादा है उनके ऊपर कि study लेवल पे तो वो डील कर ही रहे हैं, पर पर्सनल जो अलग से जो सिचुएशंस हैं, पीयर प्रेशर्स हैं, पेरेंट्स के एक्सपेक्टेशंस हैं, तो बच्चों को कहीं ना कहीं पे यही लगता है कि शायद इस चीज़ से एस्केप होना, अपने आप को मतलब उस सिचुएशन को फेस करने की बजाय अपने आप को उस चीज़ से पीछे हटा लेना ही एक सोल्यूशन ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। पर मैं ये कहना चाहूँगी कि अपने आप को उस प्रॉब्लम को फेस करने के लिए तैयार करना और सिलेबस जो है फुली कॉन्सेंट्रेट के साथ ही अगर आगे बढ़ा जाए तो नो डाउट बच्चा परफॉर्म बहुत अच्छे से कर सकता है। पर इसमें दो चीज़ों को ध्यान रखना होगा कि अगर जैसे ड्यूरिंग एग्ज़ाम्स ही प्रिपरेशन जो है बच्चे ज़्यादा study करना शुरू करते हैं, तो डिपेंड करते हैं कि अगर आप उसी टाइम पे सारा प्रेशर लेंगे तो ऑब्वियस है सारा कंप्लीट नहीं कर पाएंगे। शुरू से ही अगर आप सारी चीज़ों को स्टेप बाय स्टेप learn करना शुरू करेंगे, अपने लेवल पे अंडरस्टैंडिंग लेवल पे लेंगे, तो नो डाउट कोई भी प्रेशर जो है हैंडल करना मुश्किल नहीं रहेगा।
जसपाल जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जैसा कि जसपाल मैम ने हमें ये बताया कि बच्चों पे पढ़ाई का प्रेशर बहुत ज़्यादा होता है, जिससे वो डिप्रेशन में आ जाते हैं और कई बार तो सुसाइड तक करने की सोचते हैं। ऐसे में ज़रूरत है माँ-बाप को समझने की, बच्चों को समझाने की कि हर बच्चा फर्स्ट नहीं आ सकता है। आप जो कर रहे हो ठीक कर रहे हो। ये ज़रूर है कि माँ-बाप अपने बच्चों का लेवल ऊपर ज़रूर उठाएं। अगले एपिसोड में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए धन्यवाद।